हलो दोस्तों महाराष्ट बोर्ड की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आचुकि ये पेपर को लेकर दस्वी और बरहमी की महाराष्ट दस्वी और बरहमी की परिच्छा आउप लाइन ही होगी इस तरीके से अपडेट आई कि आप लोग का जो पेपर है आउप लाइन लिया जाएगा कोई भी बदलाव नहीं होगा इस तरीके से अब इसे क्या क्या है उसको मैं इस वीडियो पूरा बताऊंगा तो आप लोग लाश्ट देखोगे 100% में बलता हूँ आप लोग का पूरा डाउट किलियर हो जागा पेपर के रिलेटर जो आई है अभी दस्वी बरहमी के इस समझ चल रहा है दो दिनों पहले हजारों बिद्यार्थी ने अचानक स्कूली सिच्छा मंत्री वर्शाग आईकवाड के मुंबई में धरावी इस्तित घर का घेराव कर दिया था इसके बाद सिच्छा मंत्री ने आस्वासन दिया कि वे विद्यार्थियों के मांगों पर चर्चा करेंगी जो विद्यार्थी की मांग है उसे चर्चा करेंगी लेकिन फिलाल यही तैंक हुआ कि परिच्छा के संदर में कोई भी बदलाव नहीं किया जाएगा परिच्छा offline ही ली जाएगी ए अपडेट आज की रिडिट में आया था 6 बच के 19 मिनट पे तो मैं आप लोग को इस वीडियो के माधिन से आप लोग को ए अपडेट दे रहा हूँ इसे लिखा है महाराश्य दस्वी और बरामी की बोड परिच्छा offline ही ली जाएगी तैंक कारिक्राम में कोई फेर बदल नहीं किया जाएगा यानि परिच्छा हैं तैंक टाइन टेबल के अधार पर ही ली जाएगी यह जानकारी विश्वसनी सुत्रों के हवाले से दीज गई है मंगलवार को सिच्छा मंत्री वर्साग आइकवार और महाराश्य के राज सिच्छाओ बोड के अध्यच और पदा अधिकारियों के एक अहम बैठक में यह फैसला लिया गया था दो दिनों पहले महाराश्य के अलग-अलग सहरों में हुए और परिच्छाओं की तिथियों को बढ़ाने के मतलब पोस्पॉंड करने का मांग को लेकर हजारों विदार्थी सडक पर उतर गए थे इसके बाद यह सवाल उठा कि परिच्छाओं से समंधिन नियों में कोई बदलाव होगा क्या इस तरीके से कोश्चन आने लगा तो इसका जबाब है कि नहीं परिच्छाओं नियोंजी तरीके से यानि ओफलाइन ही ली जाएगी दो सालों में कोरोना संक्रमण की वज़ा से विदार्थी कोई पढ़ाई आनलाइन हुई है कई परिच्छाओं रद करनी पड़ी काफी नुकसान हो चुका है अब कोरोना संक्रमण कम हो गया है ऐसे में ऑनलाइन एक्जाम लेने का कोई वज़ा नहीं इसलिए परिच्छा ओफलाइन ही ली जाएगी यह हुआ और ओभी जो टाइन टेबाल आया उसी समय पर यह था बोड की तरफ से महाराष्ट बोड की तरफ से अपडेट था जो मैं आप लोग को बता दिया अगर इस चैनल पर नया है तो चैनल को सस्क्राइब कर लेना बेल आइकन को प्रेस करना जिसे महाराष्ट की कोई कोई भी इनफॉर्मेशन अपडेट आए सबसे पहले आप लोगों तक कोंचे थांक्यू आल माइप्रेंट जितना हो सकता है इस वीडियो को सेयर करने की कोशिस करना जिससे और लोगों की जो बोड के रिलेटेड कोई भी डाउट है और क्लियर हो जाए